एक लिटर ट्राइकोडर्मा तथा निमिटोड से हजारो लिटर बनाओ फसलो को कुपोशन तथा मर्रोग से बचाओ किसान भाईयो अब हजारो रुपए खर्च करने की आपको आवशक्ता नहीं है आप ट्राइकोडर्मा तथा निमिटोड घर पर बनाईए एक बार 500 रुपए खर्च करके आप 3 साल तक आपके फसलों का सरक्षन कर सकते हैं इसके बाद आपको ये खर्च भी नहीं करना पड़ेगा क्योंकि मल्टिप्लायर आपकी मिट्टी को विशानु मुक्त मना देगा जो फसले किसी कारण मरने लगती है उनके लिए या जिन फसलों को पोशक तत्व कम मिल रहे है या जिन फसलों में कीटक तथा रोगों का अटैक ज्यादा दिखाई दे रहा है कुछ फसले हानिकारक विशानों के द्वारा अधिक मात्रा में फसल की जणों से रस चूसने के कारण मरने लगती है एक एक पौधा मरना शुरू होता है और कुछ ही दिनों में पूरे खेट की फसल मर जाती है कुछ फसलों के मरने का करण होता है निमिटोड सुत्र कुरुमी या गोल किड़ा निमिटोड जिस फसल की जड़ में प्रवेश कर जाता है उसे मार डालता है अंदर प्रवेश कर चुके निमिटोट का कोई इलाज नहीं है इसलिए उसे पौधों पेड की जड़ों में प्रवेश करने पुर्व मारना ज़रूरी है आजकल रासायने खेती के कारण मिट्टी कड़क होने से उनमें आक्सिजन की कमी हो गई है इसलिए मिट्टी में हानिकारक विशाणूं तथा निमिटोट की संख्या बढ़ गई है हानिकारक विशाणूं सभी फसलों का नुच्सान करते है कोई भी फसल सूरी उर्जा की मदद से जो भोजन बनाती है वो भोजन आगे की प्रक्रिया के लिए जड़ों के पास आता है हानिकारक विशानू जड़ों से भोजन की चूरी कर लेते हैं भोजन की चूरी हो जाने से फसलों का कूपोशन होता है दोस्तो मर रोक की बिलकुल भी चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं है बाजार में जिवानों के उत्पादन उपलग्द है जिनकी मदद से आप आसानी से कंट्रोल कर सकते है बाजार में ट्राइकोड अर्मा नाम से जिवानों उत्पादन मिलता है कुछ लोग प्लैस्टिक की ठहिले में पाउडर के सुरूप में भी बेचते है ऐसा उत्पादन कभी नहीं लेना नामं की कंपनी का ही लेना जो बाटल में तरल सुरूप से मिलता है ट्राइकोड अर्मा के साथ निमिटोड के जिवानों एक साथ भी मिलते है अगर एक साथ ना मिले तो दोनों उत्पादन अलग अलग लेकर बना सकते है ट्राइकोड अर्मा के साथ निमिटोड कंट्रोल वाला उत्पादन छोटी से छोटी पैकिंग मतलब 250 मिली भी चलीगी अगर बड़ा पैकिंग हो तो आप 100 मिली का इस्तेमाल करके बचा हुआ फ्रीज में रख सकते है जब इस्तेमाल करना हो तब 2 घंटे पहले फ्रीज से बाहर निकालना पड़ेगा एक बरतन में 10 लिटर ताजा पानी भरना है इस पानी को गरम करना है पानी गरम करते समय इसमें 50 गरम गूड या 100 मिली दूध मिला दे जब पानी में उबाल आने लगे इसे बाजु में थंड़ा होने के लिए रख दे पानी थंड़ा हो जाने पर इसमें 100 मिली ट्राइकोडर्मा के साथ निविटोड कंट्रोल वाला उत्पाधन मिला कर किसी प्लैस्टिक के ड्रम में डाल कर धकन को प्लैस्टिक लगा कर बंद करे मतलब उसमें बाहर की हवा ना जा सके दूसरे दिन सुबह इस धकन को खोल कर किसी स्वच्छ लकणी से इस पानी को हिलाए फिर धकन बंद करें, ऐसा आप आठ दीन तक करते रहें थंडी के दिनों में इस ड्रम को हल्की धूप आती हो ऐसे जगा पर रखे बाकी महिनों में आप कहीं भी छाव में रख सकते हैं ज्यादा थंडे मौसम में आपको धूप में रखना पड़ेगा अन्यता जिवानों की ग्रोथ नहीं होगी ऐसा करने से जो उत्पादन आपने 100 मिली डाला था अब आपके पास 10 लिटर बन गया है आप 200 लिटर पानी में एक लिटर डाल कर बहते पानी के साथ खेत में दे सकते हैं या टपक पद्दत के माद्यम से भी दे सकते हैं यह उत्पादन बार बार देने से कोई नुकसान नहीं बलके फाइदा ही होगा रासा इनिक खादों के कारण हमारी मिट्टी कड़क हो गई है कड़क मिट्टी में आक्सिजन कम हो जाने से हानिकारक विशानों की संख्या बढ़ गई है ये विशानों फसल का भोजन चुरा कर अपनी संख्या बढ़ाते है परिणाम ये होता है कि आपकी फसल को भोजन की कमी होने से फसल का कूपोशन होता है कूपोशित फसल पर कीटक तथा रोगों का आगमन होता है इसलिए यह उत्पाज सभी प्रकार के फसलों के लिए भी इस्तिवाल करना फाइदे का है मल्टिप्लायर मिट्टी में जिव जुवानों की संख्या बढ़ा कर आक्सिजन का परमान बढ़ाएगा तब यह समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी इसलिए दो या तीन साल अगर आप यह प्रक्रिया अपनाते हैं तब आपके फसलों का भोजन हानिकारक विशानों चुरा नहीं पाएंगे या जिन फसलों में मर रोग लगता है वो फसले मर रोग से बच जाएंगी आप एक बार एक लिटर उत्पाद खरीदी करके लाते हैं और उसे स्रीज में रखते हैं तब यह उत्पाद आप कम से कम तीन साल तक इस्तेमाल कर सकते हैं बार बार आपको पैसा खर्च करनी की आवशक्ता नहीं है